हेलो दोस्तों, जैसा कि हम लोग Motivation के थ्रू English grammar सीख रहे थे, तो चलिए हम लोग इस सीरीज को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए गाइज, यहाँ पे काफ़ी छोटा सा लाइन है, लेकिन इस लाइन में बहुत ज़्यादा गहराई है, ठीक है। इस लाइन में बहुत कुछ सिखाया गया है। अगर इस लाइन को आप ध्यान से पढ़ते हैं तो बहुतों का ज़िंदगी बदल सकता है ये लाइन, ठीक है। यहाँ पे जो लाइन लिखा है ये बहुतों का ज़िंदगी बदल सकता है। जब ये लाइन मैंने पढ़ा था ना, तो मेरी ये दिल को हिट कर गया था, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ ये शेयर करता हूँ। तो चलिए मैं आपको इसका हिंदी समझाता हूँ। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है ध्यान से समझिए। Your direction, your मतलब आपका, डायरेक्शन मतलब दिशा, ठीक है, आपका दिशा, ठीक है। Your direction is more important. More का मतलब क्या होता है? ज्यादा, जैसे मोर वाटर है ना। मोर इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट मतलब जरूरी, इंपॉर्टेंट मतलब क्या होता है? जरूरी। Then your speed, then, then मतलब यहाँ पे टी एच ई एन वाला नहीं है, तो नहीं है यहाँ पे, ठीक है। Then your speed, your speed मतलब योर मतलब आपका, स्पीड मतलब तेजी, ठीक है। मतलब your direction is more important, मतलब जो आपका दिशा है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देन योर स्पीड मतलब आपके स्पीड से कई गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका डायरेक्शन। अगर आपका डायरेक्शन ही अच्छा नहीं होगा तो आप कितने भी स्पीड में जाइए आप मंजिल तक नहीं पहुंच पाइएगा। एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ, फिर आप इसके गहराइयों को समझ पाएंगे। देखिए, जैसे कोई बंदा है, उसको जाना है इस जगह पे, ठीक है, उसको कहाँ जाना है? इस जगह पे जाना है, ठीक है, लेकिन वो जा रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है, वो जा रहा है भी इसी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में उसको जाना है उसी डायरेक्शन में वो जा रहा है, लेकिन उसका जो स्पीड है वो है बस दो किलोमीटर पर आवर, ठीक है, दो किलोमीटर पर आवर मतलब एक घंटा में कितना ट्रैवल करता है वो? दो किलोमीटर। लेकिन अब देखिए, अब वो डायरेक्शन मैं इसको चेंज कर देता हूँ, अब देखिए डायरेक्शन मैं ये कर देता हूँ, लेकिन जाना अब भी उसको यहीं पे है, जाना अब भी उसको यहीं पे है। अब मैं क्या कर देता हूँ, स्पीड को देखिए दस गुना कर देता हूँ, स्पीड को मैं दस गुना कर देता हूँ, यानी बीस किलोमीटर अगर पर आवर की स्पीड से वो जाएगा, मतलब एक घंटा में वो बीस किलोमीटर ट्रेवल करेगा। लेकिन मुझे बताइए, ये बंदा पहुंच पाएगा अपने मंजिल पे, ये वाला जो अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, या फिर जो सही डायरेक्शन में जा रहा है वो पहुंच पाएगा? तो आप लोग बोलेगा सर स्वाभाविक बात है, जो सही डायरेक्शन में जा रहा है वही पहुंचेगा, भले इसका स्पीड कम है, देर से पहुंचेगा लेकिन अपने मंजिल पे जरूर पहुंचेगा। वो बोलते हैं ना, देर आए दुरुस्त आए, समझ रहे हैं? तो देर से तो पहुंचेगा लेकिन इसको मंजिल जरूर मिलेगा। लेकिन इसका तो डायरेक्शन ही नहीं है, इसका सेकंड वाले पर्सन का तो डायरेक्शन ही नहीं है, बस स्पीड है, समझ रहे हैं, डायरेक्शन ही नहीं है, बस स्पीड है। तो ये कभी भी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता है, ठीक है, ये कभी भी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता है। तो यही चीज यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है, यही चीज यहाँ पे कहा जा रहा है। जैसे आप ट्वेल्थ में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, ठीक है, और आपका डायरेक्शन ही नहीं है, आप सोच ही नहीं पा रहे कि मुझे कितना घंटा पढ़ना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना चाहिए, कौन सा नहीं पढ़ना चाहिए, तो आपके पास डायरेक्शन नहीं है, तो आप कितने देर भी पढ़ लीजिए, आठ घंटा पढ़ लीजिए, दस घंटा पढ़ लीजिए, आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा।
आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा। लेकिन आपको डायरेक्शन पता है कि अच्छा इस चैप्टर से इतने नंबर का क्वेश्चन आता है, इस चैप्टर को मैं ऐसे ऐसे बनाऊंगा, अच्छा इस क्वेश्चन को मुझे छोड़ के आना है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, ठीक है, इसके बदला में मैं ये क्वेश्चन बना सकता हूँ क्योंकि क्वेश्चन में और का भी ऑप्शन होता है बहुत सारे क्वेश्चन में, ठीक है, समझ रहे हैं। तो आपको यहाँ पे डायरेक्शन पता है लेकिन आपका स्पीड कम है, लेकिन आप मंजिल तक जरूर पहुंचिएगा। तो यही फर्क होता है गाइस, समझ रहे हैं। इसको आप लाइफ के किसी भी जगह पे इसको अप्लाई कर सकती है, ऐसा लाइन है, समझ रहे हैं। तो इसको आप गहराई से समझिएगा तभी इसका आपको जो मीनिंग है वो समझ में आ पाएगा। I hope so कि आपको समझ में आ गया होगा। मैंने अपने हिसाब से आपको समझाने का बहुत कोशिश किया है। तो अगर आपको समझ में आ गया इसका मतलब, तो प्लीज वीडियो को कर दीजिएगा लाइक अगर समझ में आ गया है। अगर आपको भी किसी मोटिवेशनल लाइन में डाउट है, उसका हिंदी नहीं समझ में आ रहा है, तो नीचे कमेंट करिए, मैं उसका हिंदी जरूर बता दूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching, bye bye, take care and have fun.